CGL 2022 का नया एग्ज़ाम पैटर्न अब तक सभी ने एनालिसिस कर चुके होंगे। कुछ चीज़ें हैं जो आपकी प्रिपरेशन की Strategy प्रिपेयर करने में आपको मदद करेगी। किसी को पैटर्न चेंज होने से फ़ायदा हुआ है तो किसी को नुकसान भी हुआ, हम यहाँ वो डिस्कस नहीं कर रहे। यहाँ हम डिस्कस करेंगे कि क्या चीज़ें हम अपनी प्रिपरेशन में इंक्लूड कर सकते हैं ताकि हम बाकी लोगों से लीड ले सकें। सबसे पहले अगर बात की जाए प्री एग्ज़ाम की, तो ये क्वालिफाइंग हो चुका है। लास्ट ईयर का कट ऑफ 130 था अनरिजर्व्ड के लिए, इस बार वैकेंसी भी 20,000 है, मतलब कहीं ना कहीं इस बार का कट ऑफ 130 से तो नीचे ही जाना है अगर लेवल सेम रहा तो। हम फिर भी अपने जो मॉक हम अगर लगा रहे उसका टारगेट 130 से 140 के बीच भी रख सकते हैं। 140 से कम आते हैं, लगभग 130, 125, 120, 110, तो भी डायरेक्ट हम नहीं बोल सकते कि हम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, बट ठीक है, हम टारगेट रखेंगे 140 का, तो किसी कंडीशन में अगर कम भी आते तो अभी वो एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर 140 से ऊपर आ रहे तो अभी कोई नुकसान वाली बात तो है नहीं, क्योंकि सिलेबस सेम है। सिलेबस आपका प्री का और मेंस का लगभग सेम रहेगा। तो जो आपका प्री का स्कोर है, प्री का आपका परफॉर्मेंस आपकी गलती आपको बताएगा कि आप मेंस में क्या सुधार कर सकते हो, प्लस आपको काफ़ी सारी नई चीज़ें भी पता चलेगी कि नया पैटर्न है, मतलब ऑलरेडी हम प्रिपेयर कर चुके, कुछ चीज़ें इंक्लूड करना है मेंस की प्रिपरेशन के लिए, ये सारी चीज़ें। तो अगर मार्क्स ज़्यादा आ रहे, 140 प्लस आ रहे, 150 तक जा रहे, तो तो बेटर ही रहेगा कहीं ना कहीं, क्योंकि आपका प्री का परफॉर्मेंस आपका रिफ्लेक्शन रहेगा कहीं ना कहीं आपके मेंस में क्या परफॉर्म आप करने वाले हो। अगला एक ध्यान देने वाला पॉइंट है कि इंग्लिश में कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स का रोल रहेगा। देखो थोड़ा सा सरप्राइजिंग है बट मैं आपको क्लियर करता हूँ। इसमें क्लियरली लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि आपका जो इंग्लिश में पैसेज आएंगे, तीन पैसेज आएंगे, तीन में से एक तो आपका सिंपल वाला रहेगा, किसी भी स्टोरी का एक्सट्रैक्ट वो हो सकता है, ठीक है। जो दो पैसेज रहेंगे वो कहीं ना कहीं आपके एडिटोरियल्स आएंगे, ये स्पष्ट लिखा हुआ है उसमें, ये वर्ड भी मेंशन किया है एडिटोरियल। तो अगर हम न्यूज़पेपर का मतलब डेली अपने प्रिपरेशन में उसको शामिल करें तो सीधा उसका फ़ायदा मिलेगा। अब तक ऐसा था कि चलो ठीक है न्यूज़पेपर अगर आप ना भी करो तो भी करंट अफेयर्स आराम से कर लेते थे, प्लस आपका इंग्लिश ग्रामर बेस्ड रहता था, मैक्सिमम आपका ये रहता था, तो आप उसको सीधा सीधा कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी। बट अभी कहीं ना कहीं इसका रोल देखने को मिलेगा शायद, तो आप चाहें तो एडिटोरियल को अपने डेली बेसिस में उसको शामिल करो। एक चीज़ और ध्यान देने वाली है इंग्लिश में कि मेंस में जो हमारा होगा एक सेक्शन में इंग्लिश और general Awareness को रखा गया है। अब दोनों ही ऐसे सब्जेक्ट है जो आप आराम से कम टाइम लेके कर सकते हो। मतलब मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो प्री में लगभग मुझे टाइम लगता था इंग्लिश में इलेवन ट्वेल्व मिनट मैक्सिमम लगता था ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन के लिए। General Awareness की अगर बात करें तो फाइव सिक्स या सेवन मिनट में हो जाता था।
इस बार आपका पूरा एक घंटा आपको मिला है, 45 क्वेश्चन करीब आपके इंग्लिश के रहेंगे और कुछ क्वेश्चंस आपके general Awareness के रहेंगे। तो कहीं ना कहीं मतलब लेंदी आने के चांस रहेंगे इंग्लिश का। maths का थोड़ा सा वेटेज क्या कम हुआ, लोग उसे समझने लगे कि आर्ट्स से फर्स्ट पे आ गए, बट ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं ये डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा आपके फाइनल सिलेक्शन और आपकी ड्रीम पोस्ट को लेके। maths का वेटेज कम ज़रूर हुआ है लेकिन ख़त्म नहीं कर दिया गया है उसे, ठीक है। तो maths भी इम्पोर्टेंट रहेगा उसमें, बट ये है कि जैसे पहले आपका सिर्फ maths के दम पे जो सिलेक्शन ले रहे थे, अब वैसा नहीं रहेगा। अब कहीं ना कहीं हर सब्जेक्ट का लगभग लगभग बराबर वेटेज है। मेंस में आपका reasoning और maths दोनों का ही सेम वेटेज रहेगा। तो maths पे मतलब उसको इम्पोर्टेंस तो देना है, बट उतना नहीं देना जितना अभी तक हम देते आए। इंग्लिश और अगर maths को हम कंपेयर करें तो इंग्लिश का वेटेज ज़्यादा है और तो फिर उसको कहीं ना कहीं मतलब बनता है, टाइम देना बनता है ज़्यादा maths के कंपैरिजन में। लेकिन reasoning की अगर हम बात करें, reasoning और maths को कंपेयर करें तो reasoning से ज़्यादा टाइम तो maths में लगेगा ही। हर टॉपिक से एक क्वेश्चन आने के चांस है, एक से ज़्यादा भी अगर आए तो रेयर चांस में रहेगा, क्योंकि जितने क्वेश्चन है टॉपिक ही उससे ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं मतलब आप कोई पोर्शन ऐसा है कि ज़्यादा वीक है, बहुत ज़्यादा ही वीक है, किसी को ज्योमेट्री में दिक्कत है तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। हाँ, एक सहूलियत ये रहेगी कि ट्रिग्नोमेट्री को लेके इसमें लिखा है स्पष्ट, मतलब जो नोटिफिकेशन है उसमें लिखा है कि आपका ट्रिग्नोमेट्री से सिर्फ सिंपल क्वेश्चंस आएंगे। सिंपल क्वेश्चन माने तो जो अभी तक टेंथ लेवल के आते थे, मतलब जैसे 2017 में जो हाई लेवल का पेपर आए वैसा नहीं आएगा, ये क्लियरली उसमें मेंशन्ड है। तो आइडेंटिटी के ऊपर ही क्वेश्चंस आएंगे और वैसे ही बाकी का भी रहेगा, मतलब कहीं ना कहीं बैंक पैटर्न का जो क्वेश्चन है वहीं फॉलो करेगा। SSC से तो सिंपल लेवल ही आ सकता है, बट हमें तैयारी रखनी, क्योंकि देखो आपका कंपटीशन कहाँ डिसाइड रहेगा, कहीं ना कहीं मतलब मेंस पे रहेगा। तो मेंस पे टाई अप का केस रोकने के लिए हो सकता है कि ईजी वाला ना दे के मॉडरेट वाला दे। तो 2021 से तो थोड़ा सा टफ लेवल आएगा, कहीं ना कहीं 2020 के कंपैरिजन का आ सकता है, बट उतना भी टफ नहीं रहेगा जितना आपका 2017 में था। बात करें general Awareness की तो वेटेज इंक्रीज़ हुआ है, मेंस में भी आपका general Awareness रहेगा। एक चीज़ और, जो माइनस मार्किंग थी अब वो 1/3 है, मतलब जो पहले 1/4 थी, 25% माइनस मार्किंग रहती थी, अब माइनस मार्किंग 1/3 है। मतलब कहीं ना कहीं हमें बचना रहेगा, तुक्के लगाने से, गेस वर्क करने पे हम उतना ध्यान नहीं दे पाएंगे, because कि 1/3 अपने आप में ही ज़्यादा है माइनस मार्किंग। इसके अलावा करंट अफेयर्स का कहीं ना कहीं पोर्शन इंक्रीज़ हो सकता है। ये स्टेप जो लिया गया है कहीं ना कहीं सीईटी को टच में लाने के लिए सीजीएल का पैटर्न कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि ऐसा चेंज किया है, तो करंट अफेयर्स का थोड़ा सा रोल रहेगा इसमें।
लूसेंट ही पढ़ के हम पूरा अच्छे से कर पाए वैसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपका मेंस में भी है, मेंस में भी है अगर तो क्वेश्चन शायद थोड़ा सा मतलब डीप में भी हो सकता है। तो लूसेंट करना है, लूसेंट बिल्कुल करना है, रिवीजन में आपको लूसेंट ही करना है एक हिसाब से, लेकिन इसके अलावा भी आप कुछ बुक्स फॉलो कर सकते हैं। एन सी ई आर टी समरी करके है, या आप दृष्टि आई की भी है, मतलब आपको यू पी एस सी लेवल का नहीं करना है, लेकिन थोड़ा सा मतलब जो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर कर दे ऐसी कोई बुक आपको चूज़ करनी है और पहले उसको अच्छे से थ्रू आउट उसको ख़त्म कर लेना है, एक बार रिवीजन करना है, इसके बाद क्वेश्चंस लगाओ और फिर लास्ट में आप लूसेंट से भी उसको रिवाइज़ कर सकते हैं। करंट अफेयर्स कोई भी एक टीचर आपको जो ठीक लगता है उसको चूज़ करके आप वहाँ से पढ़ सकते हो। एक बुक है आपकी एजुटेरिया करके, आप वो परचेज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप से आपको general Awareness की स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन इस बार रखनी रहेगी। हर बार की तरह उसको इग्नोर नहीं कर सकते, अगर उसे इग्नोर करते तो कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा दूर चले जाएंगे, सिलेक्शन से ना भी जाएं, अपनी अच्छी पोस्ट से आप दूर चले जाएंगे, क्योंकि लास्ट की जो अगर ट्वेंटी थाउजेंड है टोटल, जिसमें से सेवन थाउजेंड के करीब आपकी टॉप लेवल की पोस्ट रहेगी, बची हुई जो पोस्ट है वो आपकी पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट जो आपकी सी एच एस एल लेवल की पोस्ट पहले थी वो रहेगी। तो आप नहीं चाहते अगर तो general Awareness को भी उतनी ही इज्जत देनी रहेगी जितनी मतलब अभी तक देता है, उससे थोड़ी सी ज़्यादा। क्या इस बार क्वेश्चंस reasoning के बैंक लेवल के आएंगे? तो प्री में तो नहीं रहेगा, एटलीस्ट प्री में ऐसा नहीं रहेगा। जो आपका सिलेबस सिलेबस तो सेम है, जो आपके प्रीवियस ईयर जो SSC का है क्वेश्चंस भी उस टाइप के ही आएंगे, तो प्री की तो इतनी दिक्कत नहीं। हाँ, मेंस में लेवल ज़रूर बढ़ा सकते हैं, क्योंकि आपका थर्टी मिनट लगभग अगर देखें, मतलब तीस मिनट में अगर आपके तीस क्वेश्चन maths के हैं तो reasoning को भी तीस मिनट मिल रहे हैं, मतलब एक मिनट एक क्वेश्चन को। आप सोच के देखिए कि इससे पहले जो होता था, मतलब प्री भी अगर हुआ है reasoning तो आपका एक मिनट एक क्वेश्चन के लिए कभी नहीं मिले। इसका मतलब ये कि जो क्वेश्चन का लेवल है, लेवल कहीं ना कहीं आपका इंक्रीज़ रहेगा। जो क्वेश्चन पहले दो लाइन के थे पढ़ने में, अब हो सकता है चार लाइन के कर दें। कॉन्सेप्ट आपका सेम रहेगा, कुछ चेंजेस नहीं रहेंगे। सीटिंग अरेंजमेंट, पजल्स वगैरह हो सकता है ऐड हो, बट वो भी रेयर केस में। पजल तो रेयर केस में रहेगी, सीटिंग अरेंजमेंट तो पहले भी मतलब एमटीएस के पेपर में भी आते हैं, तो उतना ज़्यादा तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, प्रैक्टिस ज़रूर उसकी करनी रहेगी और डेली बेसिस पे करनी रहेगी। कुछ हमें मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस भी करने रहेंगे और कुछ क्वेश्चंस हमें टफ लेवल की तरफ भी जाना रहेगा। बट शुरुआत में आप उतना करो वैसा नहीं, आप प्री का अच्छे से करो, प्री में आप मॉडरेट लेवल तक अपनी प्रिपरेशन ले जाने की कोशिश करो reasoning की।
फिर आपको प्री का जो पेपर है वहाँ से भी काफ़ी आइडिया लगेगा, उस हिसाब से हम डिसाइड कर सकते हैं कि मेंस के लेवल में आपको कितना लेवल का पढ़ना है, reasoning आपको किस लेवल का पढ़ना है वो आप बाद में भी डिसाइड कर सकते हैं। तो शुरुआत तो आप कॉन्सेप्ट क्लियर करने पर रखो, आप टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट भी आप लगा सकते हैं reasoning के। इसके अलावा अगर बैंक का ही करना है तो आप one by one topic choose कर सकते हैं कि किसी दिन आपने पज़ल चूज़ किया, पढ़ा उसको अच्छे से और उसके क्वेश्चन लगा लिए। बात करें अगर हम बुक्स की तो काफ़ी ई बुक्स भी अवेलेबल है, कुछ मैं भी आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। आप एक बार जो भी बुक ज़रूरत है आप एक बार कमेंट में उसको बता दीजिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम से भी काफ़ी बुक मिल सकती है, ऑलरेडी जो आपके पास है आप वहाँ से भी उसको कंटिन्यू कर सकते हो। तो ये कुछ मतलब इंपॉर्टेंट टिप्स थे जो आप फॉलो कर सकते हो, कुछ पॉइंट्स थे जो नोटिफिकेशन से हमने ऑब्जर्व किए। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को अगर आप ध्यान में रख रहे हो तो आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट मिलेगा। प्लस आपको अगर लीड लेनी है तो कंसिस्टेंट रहना रहेगा। आप जिस भी दिन से प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो, सितंबर एंडिंग से या कल से स्टार्ट कर रहे हो, आप अक्टूबर फर्स्ट से स्टार्ट कर रहे हो, तो वहाँ से लेके आपको मेंस तक कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। मैटर क्या करेगा? मैटर यही चीज़ करेगी कि आप किस लेवल की अपनी प्रिपरेशन रखते हो। 390 नंबर का मेंस है, 390 नंबर आपकी जॉब डिसाइड करेंगे। अब 390 में से आप कितना नंबर स्कोर करते हो उस हिसाब से आपका सिलेक्शन रहेगा। तो फोकस आपको मेंस पे ही करना है, प्री पे तो जस्ट क्वालिफाई अगर करना आपने मेंस का अगर अच्छे से कर रहे हो, प्री ऑटोमेटिकली क्वालिफाई होगा, उसकी चिंता नहीं है। प्लस 20,000 वैकेंसी है तो उतना ज़्यादा उसका क्वालिफाइंग मार्क्स जाएगा वैसा भी नहीं रहेगा, ठीक है। तो प्री का उतना लोड नहीं लेना, हाँ इतना तो कर लेना कि क्वालिफाई हो जाए। टारगेट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि कितना आपको रखना है कि किसी भी हालत में वो क्वालिफाई हो जाएगा। आगे भी अगर कुछ Strategy से रिलेटेड बात रही तो हम डिस्कस कर लेंगे। Thank you so much.